किसान भाईयो राम राम नमस्कार मैं सती शर्मा जाप्रवादी पूसा मेले में धान की पौध लगाने की एक नई मसीन का अविस्कार हुआ है और पूसा के बैग्यानिकों ने आप सभी किसानों के लिए बहुत ही सस्ती, कारगार और बढ़िया मसीन तयार की है इस मसीन की वीडियो हमने पूसा के मेले में बनाई थी दुरभादी से यह वीडियो हमसे दोस्तो मिस हो गई फिर भी इस चित्र के माध्यम से और जो वीडियो उपलवध हुआ है उसके माध्यम से हम आपको प्री जेनरेटेड पैडी प्लांट लगाने की जो मसीन है उसकी वीडियो दिखा रहे हैं पूरी जानकारी दे रहे हैं दोस्तो इस वीडियो का लिंक अपने दोस्तों में जरूर सेयर कर देना ताकि सभी किसानों को इसका लाव मिल सके और इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन भी जरूर देखना दोस्तों जो छोटे किसान है मध्यम दर्जे के किसान है वह महंगी मसीन नहीं खरी सकते और छोटे खेतों के लिए बड़ी मसीन नहीं मगा सकते ऐसी इस्थिती में धान की पौध रोपने में उन्हें मुश्किल होती है बड़िया तरह से वह पैदावार नहीं ले पाते हैं लेकिन यह जो मसीन है यह मसीन धान के अंकृत बीज को खेतों में रोपने वाली मसीन है ना इसमें पैट्रॉल का कोई जंजट है ना डीजल का खंजट है और ना ही इसमें कोई इंजन का जंजट है बहुती सस्ती कारगर मसीन है जो कई रो एक साथ रोप सकती है और काफी दूरी पर बिल्कुल सही पैदाबार धन की लेने के लिए आप इस मसीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या इस मसीन की तारीव है? आई ये देखते हैं। किसान भाईयो यह पूसा का अविस्कार है और पूर्व अंकरित धन की बुवाई का यंत्र है मात्र 6698 रुपे इसकी कीमत है। इस कीमत पर आप इस मसीन को पूसा से मगा सकते हैं। इस वीडियो के डिस्किप्सन में इस मसीन का अविस्कार करने वाले बेग्यानिक का हम नंबर दे रहे हैं। आपको जैसे खेतों में धान की रोपाई करनी है वैसे ही आपको धान का खेत तयार करना होता है और धान का जो सीड है उसे थोड़ा सा भेगो कर रखने हैं और जब उसमें अंकुरण होने लगे तब उस अंकुरित धान को इस मसीन में रखकर एक साथ छै लाइन की धान के अं किसान हैं बड़ी मसीन नहीं खरी सकते पैटरोल डीजल का खरचा सहन नहीं कर सकते या पैटरोल डीजल से बचत करना चाहते हैं और कम खरचे पर बढ़िया दान की भसल की बुवाई करना चाहते हैं तो दोस्तों इस मसीन के बीज की इसमें बिजाई कर सकता है दोस्तों बहुत सारी मसीन आ रही है धान की फसल रोपने की लेकिन काफी महंगी है हर आदमी इन मसीनों से काम नहीं करा सकता काफी खर्चा किसानों का इस मसीन के द्वारा धान की रोपाई करने में लग जाता है लेकिन एक बार आप इस मुंकृत बीज की बिजाई कर सकते हैं और इस मसीन से आप बढ़िया प्रसल ले सकते हैं किसान भाय यो पूसा का यह नया आविश्कार है और काफी यह किफायती है और काफी चलन में यह जल्दी ही आने वाला है आप इस वीडियो का डिस्क्रेप्शन जरूर देखें और इस